हलो डियर स्टुडेंट वेलकम टी ओर चेनल स्वी टीटिट एलेक्ट्रिकल हग तो डियर स्टुडेंट लास्ट क्लासेट में हम लोग ने देखा कि साइन कन्वेंट्सन कैसे हम लोग बैट्री सोर्च का एमेप को पॉजिटिव और नेगेटिव लेंगे और उसके बाद ड् नेट्वर्क में तो जैसे कि आप लोग भी जानते होंगे जो बैसिक लोग लेगी जहां पर हम लोग को रेजिस्टेंस निकालना रहेगा जहां पर हम लोग करेंट निकालना रहेगा तो उस समय यह के केशील और केवील मिन्स को जो किर्चप को जो है बहुत इंपॉटन है कोई लेक्ट्रिकल नेट्वर्क में जब हम लोग को निकालना रहेगा तो हम लोग केशील और की आजम लोग के क्लास में किलियर हो जाएगी और आप लोग की का अबह सब्सक्राइब तो केसील और केविगल तो केसील मतलब हम लोग क्या समझ देखिए मैंने स्टेट्मेंट को लिख के रखा हूँ आप लोग को किलियर हो जाए कि दो मिनिट में में स्टेट एक इलेक्ट्रिकल नेटवर्क दा एलजेवराइक सम अप दी करेंट मीटिंग एट पॉइंट और जंक्शन इजीरो मतलब समझ यह होंगे आप लोग क्या है मतलब इलेक्ट्रिकल नेटवर्क में बात करते है कही पर एक जंक्शन पॉइंट जैदी बन रही है धियान देखीए आप यहां पर माली लेते हैं कि आई-वनकरेंट आ रही है कहीं से यहां पर फिर आई-टू-करेंट इस जंक्शन में गई है ठीक है आय्-टू-करेंट तुको अभर निकल रही है क्या हो रहा जोनों आपस में बराबर होगा जितना करंट लिव करेगी वह क्या हो में लिख सकते हैं यदि हम लोग इंटर को positive मारेंगे तो लीब को क्या होगा हम लोग negative मानेंगे तो यहाँ पर हम लोग वोई convention simple लगा रहे हैं जिदि इंटर कर रही है तो देख रहे हैं हम लोग I1 और plus I2 ध्यान देखिए ध्यान से समझेए और plus हम लोग अब बाहर क्या निकल रही है कोई भी जंक्सन में कितना इंटर हुआ है और कितना लीब कर रही है वो दोनों आपस में बराबर रहेगी जिसको जिसके बारे में हम लोगों को KCL में पता चला KCL का statement में यही है कि कोई भी जंक्सन में जतना current इंटर करेगी और current जतना लीब करेगी देख सकते हो कि सेम है मजला algebraic sum of the current meeting at a point is zero है ना अब इस point में जितना भी current meet हो रहा है देखिए algebraic sum क्या है जीरो है तो यह हो गिया KCL का statement जो बहुत ही simple है और बहुत ही आसान है ठीक है अब देखते समझे इसका हम एक जामपल भी आपको भी समझाओंगा The algebraic sum of the product ध्यान से समझेगा The algebraic sum of the product of current and resistance IR जिसको कहते है In each of the conductor is any closed path or mess in a network plus The algebraic sum of the EMF in that path is zero IR plus EMF is equal to zero बात को समझेए बहुत basic concept है पर तो यहाँ पर हम लोग क्या समझ रहे है कोई भी मेरे पास network है Basically हम बात करेंगे इसको समझेए पहले मैं आपको एक example दे रहा हूँ उसमें अभी आप लोग को केवियल को पूरी तरह से आपको किलियर कर रहा हूँ तो ठीक है हम लोग example पर आते हूँ आए समझते हैं इस problem को हम लोग देखिए इस problem को जो है कि आप लोग को केवियल लगा करके मैं अभी बता रहा हूँ जो statement में कहा गया है और जो हम लोग ने last classes में sign convention को समझाता आए यहाँ पर अभी पूरी तरह से clear हो जाएगा अप लोग की तो ध्यान से समझिएगा तो देखिए यह कोई माल लेते हैं कि तो आपके पास कोई एक network है बलगा closed path ठीक है यह कोई एक हम लोग के पास closed circuit है अब देखिए यहाँ पर resistance R1 है जो I1 current है यहाँ पर आए यह resistance R2 है और देख सकते हैं कि हम लोग का जो source का टर्मिनल बैटरी लगा हुआ यह positive है negative है negative और positive ठीक है अब हम लोग बात करते हैं कि जब हम लोग कोई भी step का loop देखते हैं तो हम लोग कोई एक direction में motion लेते हैं या clockwise लीजिए एंटी clockwise लीजिए लेकिन हम इसा एक ही reference लेना होगा मतलब क्या हम बात करने जा रहे हैं मैं बात यह कहने जा रहा हूं कि यहाँ पर हम लोग motion करेंगे जो KBL में क्या कहा गया है ध्यान से समझेगा इस statement को IR प्लस EMF जो भी तो आपका जो circuit में complete होगी उसका algebra एक सम लेंगे करेंगे इस Amiq का बात करते हैं Fusion समझे है यह हम लोग क्या कर राए है कि क्रवया ही Eddie करने क्या कररेंगे उधर रिक है तो देखिए आप लोग को बताए थे उधर हम लोग राइजीन जब बार्ट करते आया ड्रॉप में तो मैंने कहा था कि जदी हम लोग करन्ट का डारेक्शन में और मोशन सेम जाएंगे तो क्या होगा डियर स्टुडेंट बताइए माइनस यार होगा क्या होगा माइनस यार म I1, R1 आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं शर्केट में आगे बढ़िए चलिए देखिए आगे बढ़रे रहे हैं ध्यान से अगेए चार्थ सी Country घ्र घ्री धर देखिएन से नीचे जा रहे है तो सट weapon प्लत से माइनस अब्लन या प्लत के उतिए उनलके, याप अद्लन करन्त करेंट हो क्या रहा है तो आगे पर करेंघ्स करेंट हो रहे तब क्या हो जाएगा फ्लस ऐ थ्री और यह ऑल थी देखिए धियां से एगे बरीए अब यहा आजए अवाज़ेद्ीट से जिधर नेगेतिफ continue positive तो समेंज तो नेगेतिफ पोजिटीव कम स्क्राइब क्या समिह नोग राई प्लड़ Weiter तो क्या हो जाएगा पर प्लस इवान हो जाएगी आगे बढ़िए देखिए अब जिधर करेंट देखिए जिधर करेंट उधर ही मोशन जिधर करेंट उधर ही मोशन तो माइनस आई फोर आर फोर यह क्या कहा गया है जीरो कहा गया है यही नहीं कहा गया देखिए the algebraic sum of the product of current and resistance the product of current and resistance in each of the conductor तो in each of the conductor ध्यान से देखिए इन एनी closed path तो closed path और मेस इने network plus the algebraic sum of the EMF जो बैटरी का EMF is the path is zero so IR plus EMF physical to zero तो हम लोगों ने देखिए यहां पर जो है कि इस concept को समझें क्यूंकि यह बहुत जोरी है समझना क्यूंकि इसके बात इसी सारी questions हम लोगों solve होगी questions तो कराऊंगा यह पहले तो theory को clear करना होगा तो देखिए statement तो समझें एक हम लोगों ने circuit को लिया motion को समझा EMF कब rise करेगी कब fall करेगे current का negative क्या होगा positive क्या होगा सारे चीज़े smoothly clear हो गया ठीक है motion में जब चलेंगे current के साथ में जिदी जाते हैं तो negative होगा current का opposite जाएंगे तो positive होगा battery का negative जाएंगे तो positive होगा battery का positive जाएंगे तो negative होगा बस यहाँ पर लगा रहा है और हम लोगों को यह जो है algebraic some simple तो KBL का बात करेंगे यह clear हो गई so dear student जैसा कि KCL और KBL यह दोनों बहुत important है हम लोग का electrical network का जैदी हम लोग बात करते हैं basically DC network यहाँ पर अभी चल रही है तो electrical network में KCL और KBL बहुत important है तो आज की class में जो है आप लोगों को मैंने KCL और KBL जो बहुत basic law है दो बता दिया आगे तो बहुत सारी theorem अभी आएगी ठीक है लेकिन इससे पहले जो important था यह KCL के वेल आज की clear हो गई so dear student आसा करते हैं कि आप लोगों को class बहुत मजा लग रहा होगा class बहुत interesting हो रही होगी और मैं चाहता हूँ मैं जैसे बार-बार कह रहा हूँ कि electrical and electronics engineering के लिए यह online जो platform में इने त्यार कर रहा हूँ यह best performance आप लोगों का तरब से भी आना चाहिए और मैं तो इसको improve करूँगा daily ठीक है तो इसमें हर तरह की आपको knowledge मिलेगी चाहिए बीटे क्या पर student हो, politechnik हो या जिदि आप pass out भी हो चुके हैं तो no problem आपका basic concept clear होने के साथ-साथ competitive की भी त्यारी किराए जाएगी All dear students, take care, good bye